राजधानी भोपाल का रुख करेंगे। सूरज हमारे साथ जुड़े हुए हैं, मुकेश नायक उनके साथ हैं। सूरज, जरा पूछिए मुकेश नायक जी से किस तरीके से देख रहे हैं कांग्रेस के इस न्याय पत्र को। सूरज।
जी सुमित, हमारे साथ मुकेश नायक जी मौजूद हैं, इन्हीं से बात करते हैं। सर, कांग्रेस ने घोषणा पत्र जारी किया है, कैसे देखते हैं इस पूरे घोषणा पत्र?
देखिए, पांच गारंटी इस घोषणा पत्र में दी है। देश के नौजवान, देश की महिलाएं, श्रमिक, किसान और बेरोजगारों को पर केंद्रित, उनके लिए न्याय पर केंद्रित ये हमारा घोषणा पत्र आज जारी हुआ है। और इन पांच वर्गों को हम अगर सशक्त बनाते हैं तो देश को मजबूती मिलेगी, देश आगे बढ़ेगा।
सर, जातिगत जनगणना का भी जिक्र हुआ है, ये बड़ा मुद्दा राहुल गांधी उठाते रहे हैं, भारत जोड़ो न्याय यात्रा हो या जहां भी पीसी वगैरह होती है, क्या कहेंगे?
अरे भाई, जो वर्ग जितनी बड़ी संख्या में गरीब है, आर्थिक रूप से पिछड़ा हुआ है, उसको न्याय की आवश्यकता है। तो हमने यही तो कहा है, कोई जातिवाद की थोड़ी बात कही है कि जो बहुत बड़ा वर्ग है, अगर जनसंख्या का आकलन होगा तो गरीबों का भी आकलन होगा, आर्थिक सीमा रेखा के जो नीचे जो व्यक्ति है उसका भी आकलन होगा। और जब इन सबका आकलन होगा तो हमें टारगेट, सही टारगेट और सही प्राथमिकता मिलेगी कि हमें किसी की मदद करना है, किस तरह से मदद करना है, उस पर केंद्रित है ये।
महिलाओं को लेकर भी एक लाख रुपए देने की बात कही जा रही है, स्ट्रेटजी क्या है कांग्रेस की महिलाओं को लेकर इस चुनाव में? अगर अभी तक बात करें 25 प्रत्याशियों में केवल एक महिला को उम्मीदवार को टिकट मिला है, उसमें भी बीजेपी आप पर हमला बोल रही है।
देखिए, पूरे देश में, पूरे भारतवर्ष में जो कांग्रेस पार्टी है, ये सर्वांगीण विकास पर विश्वास रखने वाली पार्टी है। इसका दृष्टिकोण समतामूलक और समावेशी है। हर वर्ग को सहायता पहुंचाना इसका लक्ष्य है।
सूरज सूरज मुकेश नायक जी से एक सवाल मेरा ये है, आप पूछिएगा कि घोषणा पत्र तो कांग्रेस ने मतलब न्याय पत्र तो जारी कर दिया है, लेकिन न्याय पत्र की बातों को जनता तक पहुंचाने के लिए कुछ सीटों पर आपके प्रत्याशी बचे हुए हैं, वो कब घोषित होंगे?
केवल टिकट देने से न्याय थोड़ी हो जाएगा। पूरे देश में उस वर्ग के लिए जब हम नीति सिद्धांत और आर्थिक योजनाएं बनाएंगे और वो उन तक पहुंचेंगी, तब उनकी आत्मनिर्भरता बढ़ेगी और उनका सशक्तिकरण होगा।
सूरज पूछिए जरा।
न्याय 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 पत्र आपने जारी कर दिया, तीन सीटें अभी बची हुई हैं आपकी, उसमें पेच कहाँ फंस रहा है, क्यों नहीं आ पा रहे?
तीन सीटें जो बची हुई हैं ये तीसरे चरण के चुनाव की हैं, अंतिम चरण की, और उसमें जिसको हमें टिकट देना है उसको हमने संकेत कर दिया है। औपचारिक रूप से सीडब्ल्यूसी की बैठक होगी तो अनाउंसमेंट हो जाएगा।
सर, ये जो पूरा घोषणा पत्र में आपकी जो गारंटी है, इसे जनता के बीच पहुंचाने के लिए क्या रणनीति है, कुछ स्ट्रेटजी तैयार की आप?
नहीं, हम हर प्रत्याशी को अपने न्याय पत्र की कापियां देंगे कि वो हाट बाजारों में, घर घर जाकर, कार्यकर्ताओं की बैठक में और जिस तरह से भी पत्रकार वार्ता के द्वारा इसको जन जन तक पहुंचा सके, वो सारे प्रयास वो करे।
सूरज, एक सवाल और करिएगा कि जो न्याय पत्र है कांग्रेस का, उसमें कुछ नया नजर नहीं आता। ये पहले से ही डिसाइडेड लग रहा था कि इन पहलुओं को कांग्रेस पार्टी छुएगी। ऐसे वादे आप पिछले लोकसभा चुनाव में, विधानसभा चुनाव में कर चुके हैं, लेकिन फायदा कुछ नजर नहीं आया है।
न्याय पत्र जो है आपका कुछ नया नजर नहीं आता, जो चीज़ें पहले रैलियों में बोली जाती थी वही सारी चीज़ें हैं, तो कुछ नया तो है नहीं।
अब युवा के लिए, महिला के लिए, श्रमिक के लिए, किसान के लिए, बेरोजगार के लिए हम जब अपना पर केंद्रित जब अपना घोषणा पत्र बता बनाते हैं तो इसमें क्या युवा का नाम बदल दें, महिला का नाम बदल दें, श्रमिकों का नाम बदल दें। ये पांच वर्ग देश, देश की पूरी रीढ़ की हड्डी है। इन।
जी देखिए सुमित, पांच जो गारंटी दी गई है और उसे देश की रीढ़ की हड्डी बता रहे हैं मुकेश नायक, और वही चीज़ें हैं, चाहे जातिगत जनगणना की बात हो, आपने देखा राहुल गांधी ने भारत जोड़ो न्याय यात्रा की, तो हर रैली हर जगह जातिगत जनगणना की बात उठाते थे, महिलाओं को एक लाख रुपए देने की बात कही जा रही है, मजदूरी चार सौ रुपये करने की बात कही जा रही है। तो कांग्रेस का जो घोषणा पत्र है उसको लेकर मुकेश नायक जी ये भी कह रहे हैं कि हम अपने प्रत्याशी, अपने कार्यकर्ताओं को कहेंगे कि ये जो घोषणा पत्र में गारंटी दी गई है इसे जनता के बीच पहुंचाएं और अब एक्टिव हो जाएं।